Hello friends, welcome to my channel Nirmala fashion world. स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल में। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, आज और एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो आप सबके लिए लेकर आई हूँ जो कि Cutting और stitching से ही रिलेटेड है। तो देखिए, katori blouse बनाने में बहुत सारे जो नए बिगनर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी होती है, उसे Cutting करने में भी और उसे सिलने में भी। तो देखिए, मैंने हर तरीके के katori blouse की Cutting अपने जो चैनल पर है उस पर वीडियो अपलोड की हुई है। आप चाहें तो वहाँ से एकदम परफेक्ट फिटिंग वाले ब्लाउज़ की कटोरी Cutting blouse की Cutting आसानी से सीख सकते हैं। तो ये तो हो गई Cutting की बात, लेकिन 90% लोग Cutting में ही गलती करते हैं और कुछ लोग जो 10% रहते हैं वो सिलाई में भी गलती कर देते हैं, जिसके कारण katori blouse की फिटिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं आती है। तो दो तीन प्रॉब्लम होती है katori blouse में, वो क्या-क्या है मैं आपको आगे बताऊंगी। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपके जो भी आपको आगे जो भी वीडियो चाहिए सिलाई से रिलेटेड या किसी और भी बात से रिलेटेड तो आप वो मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया katori blouse बनाने में बहुत सारे बिगनर्स को भी और जो सिलाई जानते हैं उनको भी कई बार जो है दिक्कत होती है जब वो डिफरेंट साइज़ के katori blouse बनाते हैं। तो जो नए बिगनर्स हैं वो क्या गलती सबसे बड़ी करते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ दो तीन पॉइंट। सबसे पहले तो जो कटोरी होती है उसे ही कट करने में, उसका साइज़ डिसाइड करने में उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। कभी वो साइज़ के हिसाब से छोटी कटोरी काट देते हैं जिससे फिटिंग बिल्कुल भी नहीं आती। और दूसरी सबसे बड़ी गलती करते हैं वो जब इसको ब्लाउज़ को स्टिच करते हैं, ये जो साइड का पल्ला है देखिए आप देख रहे हैं जैसे ये साइड का पल्ला है और ये कटोरी है, जब इन दोनों को हम सिलते हैं यानी ज्वाइंट करते हैं इस तरीके से, तब इस जॉइंट में ही वो सबसे बड़ी गलती कर देते हैं जिससे कटोरी जो है हमारी वो ऊपर की तरफ चढ़ने लगती है, इस तरीके से खिंच जाती है और जो वो अपनी जगह पे फिक्स नहीं रहती तो उसकी फिटिंग एकदम ख़राब हो जाती है, गड़बड़ हो जाती है और बिल्कुल भी अच्छी नहीं दिखती। तो मतलब पूरा ब्लाउज़ ही जो है एकदम ख़राब हो जाता है, अच्छा नहीं लगता है देखने में। तो यही आज तो मैं आपको बताऊंगी कि हमें जो कटोरी की और ये साइड पल्ले की जो सिलाई है वो किस तरीके से करनी है जिससे जो हमारी कटोरी एकदम परफेक्ट जगह पे सेट आए और उसकी फिटिंग फिनिशिंग बहुत अच्छी आए। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो देखिए फ्रेंड, जैसे कि आप देख रहे हैं ये साइड का पल्ला है और ये मैंने कटोरी ली हुई है और ये मैं आपको बता दूं 34 साइज़ का ये ब्लाउज़ की कटोरी है। उसके हिसाब से देखिए मैंने टक्स में डाल दिए हैं। अगर आप इसकी Cutting देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके मैंने बहुत सारी अलग-अलग साइज़ की 36, 34, 35 katori blouse की Cutting की वीडियो शेयर की हुई है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और ढेर सारी Cutting और stiching की वीडियो हैं, आपको जो भी चाहिए वो सारी उसमें Cutting आपको मिल जाएंगी। तो सबसे पहले देखिए हम सीखेंगे कि हमें इसमें जॉइंट कैसे करना है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब भी हम कटोरी Cutting करते हैं तो देखिए ये जो हमारा साइड का पार्ट है,
जो है साइड का पार्ट है और ये मेरे कटोरी है जिस पर मैंने टक्स लगा लिया है।
और इसको जब मैं देखिए इस तरीके से रखूँगी तो आपको ये देखिए, अगर आप इस तरीके से इसमें सिलाई कर देंगे तो ये जो एक इंच एक्स्ट्रा आ रहा है ये आप कट करके निकाल देंगे और यही आपकी गलती होगी, क्योंकि इससे जो कटोरी का साइज़ है वो छोटा हो जाएगा और ये जब आप पहनेंगे या जिसका भी ब्लाउज़ है वो पहनेगा तो ये कटोरी ऊपर की तरफ चढ़ जाएगी, क्योंकि ये यहाँ का हिस्सा जो हमारा ज़्यादा होता है तो इस कारण हमें कटोरी हमेशा आपको ध्यान रखना है। आप किसी भी साइज़ की कटोरी कट कर रहे हो, कटोरी आपको हमेशा यहाँ से यहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा ही रखनी है पल्ले से। हमेशा आपको ये चीज़ ज़रूर ध्यान देनी है, तो इसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ये जो देखिए, ये जो पल्ला है इसकी गोलाई तो ठीक है, लेकिन इसे हमें यहाँ से एक इंच हमेशा बढ़ाकर ही कटोरी को रखनी है। यहाँ से तो हमारी जो है लंबाई कम रहती है, लेकिन यहाँ से हमेशा एक इंच हमें एक्स्ट्रा ही रखना है। अब देखिए ये बड़ी है तो इस पल्ले में जब हम इसे सिलाई करेंगे तो ये इतना पल्ला एक्स्ट्रा हो जाएगा, लेकिन यही मैं तरीका आपको बताऊंगी कि इस, किस तरीके से इसे सिलाई करना है जिससे ये एकदम परफेक्ट फिट आ जाए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ।
तो फ्रेंड्स देखिए, जो पल्ला था और कटोरी है दोनों को मैंने जो गले की साइड है वहाँ से पकड़ अच्छे से एक सा करके और गले की तरफ से हमें जॉइंट करना है, नीचे की तरफ से नहीं करना है। तो गले की तरफ से आप दोनों पल्लों को एक एक सा करके रख लीजिए और ऊपर से जॉइंट करिए। तो हम पहले थोड़ी सी सिलाई लगा लेंगे और फिर जो नीचे का हमारा पल्ला है ना, बस इसे ही हमें जो है खींचना है। ऊपर की कटोरी को आपको बिल्कुल भी नहीं खींचना है, क्योंकि पहले से ही ये एक इंच बड़ी है। तो हमें इसमें नीचे वाले पल्ले में सिर्फ एडजस्ट करना है। तो हम नीचे वाले पल्ले को ही जो है खींचेंगे, जो हमारा साइड पार्ट है। कटोरी को बिल्कुल भी आपको नहीं खींचना है, बस उसे हल्के हाथ से ऊपर सेट करते जाना है गोलाई में और उस पर सिलाई लगाते जाना है। तो चलिए मैं आपको सिलाई भी लगा कर बता देती हूँ कि एकदम परफेक्ट ये इसमें फिट हो जाएगी। तो धीरे धीरे हमें सिलाई लगाना है। पहले गले की तरफ से आप थोड़ा सा पक्का कर लीजिए और हल्की सिलाई लगा लीजिए। और देखिए मैंने भी ऐसा ही किया है। नीचे के पल्ले को आप जो है हल्के हाथ से खींचते जाइए, बहुत ज़्यादा भी नहीं खींचना है, हल्के हाथ से खींचते जाइए। और जो ऊपर कटोरी वाला भाग है उसको हल्के सिंपल हाथ बिल्कुल पकड़ना है, उसे खींचना नहीं है, बिल्कुल सेट करते जाना है और इस पर सिलाई लगाते जाना है। देखिए इस तरीके से जैसे मैं लगा रही हूँ, बिल्कुल मैंने कटोरी को बिल्कुल भी नहीं खींचा है, बस उसे सेट कर रही हूँ नीचे वाले पल्ले पर, मतलब जैसी उसकी गोलाई है उस पर हल्के हाथ से बस सेट करती जा रही हूँ, खींचना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी जो हमारी कटोरी या चोली है वो बड़ी है, सिर्फ पल्ले को हमें खींचना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं देखिए हल्के हाथ से खींचते हुए नीचे के पल्ले को सेट कर लिया है। और देखिए कटोरी हमारी एक इंच बड़ी थी, उसके बाद भी देखिए लास्ट में दोनों पल्ले एकदम हमारे बराबर आ गए हैं। मतलब जो कटोरी का हमारा एक इंच एक्स्ट्रा था वो देखिए कपड़े से कितनी अच्छी तरीके से जो साइड वाले भाग में एडजस्ट हो गया है। तो आपको सिलाई करते समय यही चीज़ का ध्यान रखना है कि कटोरी हमेशा आपको एक इंच बड़ी काटनी है और जब भी आप कटोरी अटैच करें तो आपको कटोरी को नहीं खींचना है, साइड वाले पार्ट को आपको खींचकर इस पर सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने दोनों पार्ट्स जो है इस तरीके से सिलाई कर लिए हैं और देखिए कटोरी का जो पार्ट है मेरा बिल्कुल भी मतलब कम ज़्यादा नहीं हुआ है, एकदम सही जो हमारा साइड का पल्ला था उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल सही उसकी जो Stiching आई है और बिल्कुल भी पल्ला छोटा बड़ा नहीं हुआ है। साइड वाले पल्ले के हिसाब से बिल्कुल सही इसकी सिलाई और फिटिंग आई है। देखिए बिल्कुल ज़रा सा भी ये बड़ा छोटा नहीं हुआ है। तो यही आपको ध्यान रखना है, इस तरीके से अगर आप सिलाई करेंगे तो आपके ब्लाउज़ की फ़िटिंग फिनिशिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जो आपका कटोरी का जो पार्ट है वो साइड वाले पार्ट से हमेशा एक इंच ज़्यादा आपको रखना है। और जब भी आप कटोरी अटैच करें तो हमेशा साइड वाले पार्ट को ही आपको खींचना है, कटोरी को आपको बिल्कुल भी नहीं खींचना है, क्योंकि कटोरी हमारी पहले से ही ऑलरेडी हम बड़ी Cutting करते हैं तो आपको कटोरी को बिल्कुल भी नहीं खींचना है। तो जब हम देखिए इसे पहनते हैं, अभी तो ये आपको लग रही होगी, लेकिन जब हम इसे पहनेंगे तो ये जो हमारे कटोरी का भाग है इस तरीके से फैल जाता है, तो ये एकदम परफेक्ट फिट आ जाएगा। और कटोरी हमारी बड़ी है तो ये नीचे की तरफ ही रहेगी, ऊपर ये बिल्कुल भी नहीं चढ़ेगी। तो ये मेजरमेंट के हिसाब से हमारी एकदम परफेक्ट फिटिंग वाली कटोरी का ब्लाउज़ बनेगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हमेशा आप ये चीज़ें ध्यान रखें जब भी आप Cutting और Stiching करते हैं। तो ये छोटी-छोटी बारीकियां जो है नए बिगनर्स को नहीं पता होती हैं, वो सोचते हैं कि बस Cutting करना है, Stiching करना है, इसमें कौन सी ज़्यादा मेहनत है, लेकिन Stiching में भी बहुत ज़्यादा मेहनत और दिमाग लगती है। तो जो करते होंगे उन्हें थोड़ी सी नॉलेज होगी कि हमें अगर इन छोटी-छोटी चीज़ों का हम ध्यान नहीं देंगे तो जो हमारा ब्लाउज़ है उसकी फ़िटिंग फिनिशिंग दोनों ही एकदम ख़राब हो जाएगी। तो आप सिलाई करते समय हमेशा मेजरमेंट के जो है बिल्कुल ध्यान रखें, उसी अकॉर्डिंग आप Cutting और Stiching करें। तो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपकी Cutting और Stiching जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसके लिए थोड़ा हेल्पफुल होगा, आपके काम आएगा अगर आप Cutting और Stiching अच्छे से सीखना चाहते हैं तो। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अगर अभी अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को subscribe कर लीजिए ऐसी ही प्यारी प्यारी वीडियो पाने के लिए। और अगर आप किसी और सब्जेक्ट पर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप उसके लिए मुझे कमेंट करते हैं। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।